हमने महान धनोर दरो करण और अर्जुन की कहानियों और लड़ाईयों के बारे में बहुत कुछ सुना है दोनों देवों के पूत्र थे करण सूर्य के पूत्र थे और अर्जुन इंद्र के पूत्र थे करण को भगवान परशुराम द्वारा प्रिक्षिक्षित किया गया था और अर्जुन को गुरु द्रोना चारे द्वारा प्रिक्षिक्षित किया गया था आज हम एना प्राकरमी युद्धाओं के पास मौजुद अस्त्र की तुलना करेंगे और सबसे सक्तिस साली युद्धा को पाएंगे नमस्कार मित्रो हिश्ट्री फैक्ट में आप सभी का हार्द एक श्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त रतन सिंग तो पिर चलिए शुरू करते हैं वीडियो बिना देर किये तो पहले हम जानते हैं अर्जुन के अस्त्र के बारे में सूर्य अस्त्र ब्रमा अस्त्र जोतिक्षा अस्त्र चंद्र अस्त्र इंद्र का अस्त्र भुमा अस्त्र नगपास अस्त्र गरूड अस्त्र, स्वाप्रना अस्त्र, आगने अस्त्र, वरून अस्त्र, वायू अस्त्र, विशोसा अस्त्र, मुहिनी अस्त्र, रूद्र अस्त्र, ब्रहमसिरा अस्त्र, वैशनाव अस्त्र, पासुपता अस्त्र अब हम जानते हैं अंगराज करण के अस्त्रों के बारे में रुद्रास्त्र ब्रहमसिरास्त्र ब्रहमांड अस्त्र ब्रहमास्त्र दोनों थनुर्धरों के पास उप्रोक्त देव्य अस्त्रों को देखते हुए सर्वस्रेश्टन थनुर्धर का पता लगाना बहुत मुश्किल है अच्छी तरह से समझो कि करण अपराजित था क्योंकि उसके पास अपना कवच्च और कुंडल था और मैं आपको बता दू कि एक युद्धा को विजिता तब घोशित किया जाता है ये दिवा प्रतिद्वेंदी को मारता है या उसे आत्मा समर्पन के लिए कहता है और वो सामने वाला कर देता है तो तो इस वह परंप्रा के अनुसार अर्जुन के लिए एक हुद्ध में करण को हराना बहुत मुश्किल था साथ ही हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि अरजुन के पास पासुपतास्त्र का भी ग्यान था और अंत में हम सभी जानते हैं कि युद्ध के मैदान में करण को मारकर अरजुन ने युद्ध जीता था लेकिन सब ये भी जानते हैं कि तब करण अपने रत का पईया निकाल रहे थे और उस वक्त उनके हाथ में धनूज या कोई अस्त्र सस्त्र नहीं था हम आपको ये तै करने के लिए छोड़ देते हैं कि दोनों में सक्सम होता कौन था और क्या होता अगर अंगराज करण पूरु सेत्रों के मैदान में या रण फूमी में कवच और कुंडल के साथ लड़ते आउर हमें कमेंड बॉक्स में बताना ना भूले कि कौन था सर्वसरेश्ट युद्दा करण या आरजून जेहिंद जे भारत